आज मैं आपको अपसेशिव कमपल्सिव डिसॉडर एन्हें मंत्र की ब्यमारी इसके बारे में जानिकरी देने वाला नुग। होता क्या है कि यह जो लोग है जिनको यह समस्या है इनको दिमाग में बार-बार-बार एक ही विचार आते रहे। और वो इतने बार-बार विचार आएंगे वो कि वो विचार आने के बाद में उनको बाकी काम करना बहुत ही मुश्चिल हो जाता है। एक विचार उनने पकड़ लिया, उनको बार-बार विचार है, तो यह रहा हो, नॉर्मल वेक्ति को भी कुछ हद तक ऐसे बार-बार की विचार आज रहे, मगर वो विचार एक 15 सेकंड, 20 सेकंड, 30 सेकंड, एक मिनिट के बाद में वो विचार हम भूल जाते हैं, और वो विचार भूल कि हम और जो कोई विचार वासर कान की अधार हम सफले है, वो काम के उभरन क्रिथी करना जाल दो pearl कुर देखते? यह लोगों को होता क्या है उस लोगों को कि एक बार विचार वो तिमाज में उनके आ गया है कि वो वोई विचार उनको कुछ मिनिट तक मतलब 10-15 मिनिट आदा गंटा एक गंटा दो गंटा वो पारबार विचार हैं अजिए उसको लगेंगा कि मैं गंटा हूं इनको कुछ तबी पाप किया हुआ है तो उसको रखेंगा कि मैंने कुछ तबी पाप किया हुआ है तो उसको कहीं विचार आइंगे उसको रज़ेंगा कि भई मेरा घर जो बराबर नहीं घंदा है, मैंने साफ करना चीए, तो वह विचार हैं. उनको कोई घरवालों के बारे में, कि भई ना मेरा प्यादा वेक्ती जो भरका, मेरा बेटा, मेरी मा या मेरी पत्नी या पती या गो मर जाएगा. ऐसे विचार आते हैं, तो वो विचार जब आते रहते हैं, तो इतने वो विचार उनको सताएंगे, कि फिर उनको बाकी कुछ काम भूप करी सकते हैं, अब यहां तो ठीक है, सब्सक्राइब बार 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 और वो विचारों आ रहे हैं, उनको सुना रहे हैं, अब कुछ कुछ बेक्ति जो है उनको वो विचार दो आती है और विचारों के ऊपर उनको और ही विचार आता है कि अभी मैंने कुस्त भी कृति करमा छी और मैं कुछ कृति करूंगा तो जो मैं सोच रहा हूं वह ऐसा हूंगा निका। इसका मतलब यह है कि समझें मेरे मंद में विचार आता है कि मेरा बच्चा मर जाएंगा यह बाड़ बाड़ विचार आता है अब यह मेरे को मालूम है कि विचार है यह फल्दू का विचार है यह विचार में कोई तच्छ नहीं है ऐसा होने वाला है अभी तक ऐसा हुआ नही को मैं नमस्कार करता हूँँ तो मेरा बच्चा मरेंगा नहीं। मैं जाके घगवान को प्रातना करता हriel. की वह भीचार मतलब ऐसा होगा है, फिर मैं एगा ओखना कर गाए कि मैरा विचार निखल जाए कि मेरे हाथ में गंद है। है क्ाल याद गंद है। इसे में चेल आगे mark, जलो फिर धोलो, फिर धोलोंगा, तो दोने के बाद में फिर ज्यागा है। कि ने, आट तो गंदी हैं बड़ाबर हुए नि, री बोटने लोगा दोंगा, फिर फड़ा शान्त लगेंगा, फिर फड़ा दोंगा, मैल प्सक्राIn China का रीम, मेहां जिसरी हाँ मेıt, कि पर मेदह दोंगा, दोंगा. और एक बार नाके मेरा मेरी संतुष्ट्य होती नहीं, फिर मैं दो बार, तीन बार, चार बार, तो एसे लोग एक गंटा, दो दो गंटे बात रूमें बैठे रहते हैं और नाते रहते हैं। फिर कुछ लोग बोल देगी नहीं, मैंने पाक किया है, या मुझे कुछ भी, मेरा कुछ भी खराब हो जाएगा, कुछ भी घडबड हो जाएगी। तो मैंने भगवाद की प्रासना करना जाएगी, मैंने पूजा करें। तो फिर मैं पूजा करने बैठे उगा और पूजा फिर एके गंडा, दोगंडा, तिन तीन गंडा पूजा ही कर रहे है। क्योंकि मैं पुजा नहीं करूंगा, तो फिर वह ऐसा हो जाए, जो विचार आरे कलती, गलत अना वह हो जाएगा, ऐसा लगता है। तो लोगों को आकसर, बारवार हदोना, बारवार मालेना, बारवार घर साल्सकर न, भग्वाक्र पूजा करना, या उंको लघता है कि न definite कलते को तो ल definite कर आ dope and live कि लेट्रिन हुई नहीं, लेट्रिन हुई नहीं, फिर जाओ लेट्रिन, पर बाहर आ गया तो फिर विचार आएंगा, कि लेट्रिन हुई नहीं है, तो फिर महीं बैठे रहेंगे, एक गंडा दो गंडा और लेट्रिन में बैठे रहेंगे, ताकि वो लेट्रिन पूरी एक पर समाधान हो गई कि लेट्रिन हो गई, फिर वो बहार आएंगा। उनको पूरे दिन भर में कुई काम नहीं कर सकते। नाना, दोना, पपड़े दोना, घर सफाई करना, भगवान के कुछा करना, लेट्रिन जाना, बस इतने महीं उनका पुरा दिन निकल जाता। उनके हाथ सफेद हो जाएंगी, उनका पुरा बदन सफेद हो जाएंगा, बार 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 हो, क्योंकि साबून घस्ते रहेंगे, घस्ते रहेंगे। गरस इतना ये लोगों का घर इतना साथ सुद्रा रहेंगा, और घर की चीज़े जहां के वहां रहेंगी। पेन महां रहेंगा मतलब भही रहेंगा, आयाना महां के भही रहेंगा, मोबाईल भही रहेंगा, उनका घर है से यह लोग बहुत परफेक्शनिस्टिक होते हैं और उनको सब चीजे perfect चली, तो घर भहत अच्छा दिखता है, सुन्दर दिखेगा, यह लोगों को problem होता ही ए ख उनको भी बढ़ने लगाएंगे, हाथ दोने लगाएंगे, कपड दोने लगाएंगे, तो घर वालों को सबको तकलीफ होती है, सब लोग परेशान हो जाते हैं, क्योंकि उनका साफ सफाई में हैं पूरा दिन निकल जाता है और बाकी लोगों को भी यह बोलेंगे साफ सफाई तो एक बार लगाएंगे फिर एक दो बार और चेक कर लेंगे, यहां तक तो ठीक है, हाथ दो लिया, एक दिवा लगते हैं और एक बार दो लिया तो अपना समाधन हो जाएगा, फिर धोना है तो जिर्फ पर दो, मतला नॉर्मल मात्रा में जाए सब चलते हैं तो यह लोग के दिमाग में magical thinking आते हैं, तो यह सब आगे इतनी बीमारी बढ़ने के पहले ही, तो घर के लोग उनको लाते हैं इलाज करने के लिए, तो इसमें 100% recovery होते हैं, तो आज जो हमारे देश में, जो ऐसे लोग पीडी थे बीमारी से, वो सम अच्छे हो के उनका जीवान अच्छ जी सबीड, तो थाट यू वेरी मुच।